हेलो दोस्तों, मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं Digital Tyari के यूट्यूब चैनल। हम बात कर रहे हैं pipe and cistern, जिसमें पार्ट देख रहे हैं पार्ट नंबर सेवन, और हम फॉलो कर रहे हैं rakesh yadav class notes को। तो क्वेश्चन देख रहे हैं हम इसमें क्वेश्चन नंबर एटीन अठारह क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर एटीन देखिएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन के बारे में बात करते हैं, जो कि आपको कह रहा है कि किसी टैंक में आठ नल लगे लगाए गए हैं, कुछ भरने वाले हैं और उनमें से कुछ निकासी नल है, मतलब टंकी को खाली करने वाले हैं। प्रत्येक भरने वाला जो नल है वो टंकी को बारह घंटे में भर सकता है और प्रत्येक निकासी नल मतलब जो खाली करने वाला pipe है वो छत्तीस घंटे में खाली कर सकता है। तो भरने वाले नलों की संख्या ज्ञात करनी है हमें, हमें बताना है कितने pipe हैं जो कि उस टंकी को भरते हैं। अगर पूरी टंकी को भरने में तीन घंटे का समय लगता हो तो ठीक है, जब भरने वाला नल भी ऑन है और खाली करने वाला नल जितने भी हैं वो सारे ऑन है, एक तरह से जितने आठ नल हैं वो सारे के सारे ऑन हैं, तो उस समय टंकी को भरने में समय लगता है टोटल कितना, तीन घंटे का। तो देखते हैं इधर हमें निकालना है कि भरने वाले जो नल है वो कितने हैं। तो भरने वाले जो नल है वो मान लेते हैं, भरने वाले नल जो है वो मान लिए हमने कौन सा है, ए, और जो खाली करने वाले निकासी नल है उनको हमने माना क्या, बी। तो जो भरने वाला नल है ए, उसके लिए हमें समय दे रखा है कितना, कि प्रत्येक भरने वाला नल टंकी को बारह घंटे में भर सकता है, तो ये लिखा हमने बारह। ध्यान रखिएगा सभी नलों का नहीं है, हर एक नल जो है भरने वाला उसके लिए बारह घंटे बोल रहा है, और हर एक जो निकासी नल है मतलब खाली करने वाला नल है उसके लिए आपको बोल रहा है कितना, छत्तीस घंटे, तो ये थर्टी सिक्स। तो ट्वेल्व और थर्टी सिक्स का एलसीएम ले लेते हैं, जो कि सीधा सीधा हमको पता है कितना आ रहा है, थर्टी सिक्स ही आ रहा है, ठीक है। फिर इनकी एफिशिएंसी देख लेते हैं, तो ये आ गई एफिशिएंसी, कार्य क्षमता जिसे हम कहते हैं, छत्तीस बटा बारह तीन, छत्तीस बटा छत्तीस कितनी, एक। तो ये आई है एफिशिएंसी हर एक भरने वाले नल की जो कि है थ्री, और हर एक खाली करने वाले नल की जो कि है एक। अब जैसा कि आपको पता है नल खाली कर रहा है बी जो है, तो इसकी एफिशिएंसी हम किस में लेते हैं, माइनस में लेते हैं, नेगेटिव में लेते हैं। अब आपको कह रहा है कि आपको बताना है टोटल जो भरने वाले नल है वो कितने हैं, जो आठ टोटल नल है उनमें से। तो हम लगाएंगे यहां पर एलिगेशन मेथड, मिश्रण विधि। तो एलिगेशन मेथड लगा लेते हैं। तो देखिएगा ये हो गए भरने वाले और ये हो गए निकासी मतलब खाली करने वाले नल। तो टोटल नल कितने हैं आपके क्वेश्चन में, आठ। एक बार के लिए मान लेते हैं सारे के सारे नल जो हैं वो भरने वाले ही है। तो भरने वाले जो नल, एक नल है उसकी एफिशिएंसी कितनी है, तीन है। अगर सारे के सारे मतलब आठ के आठ नल भरने वाले ही हैं तो एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी, जब एक की तीन है तो आठ की कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी फोर।
वैसे ही जो एक नल है खाली करने वाला, उसकी एफिशिएंसी कितनी है, माइनस की एक है। माइनस क्यों? क्योंकि खाली कर रहा है, तो एक निकासी नल की एफिशिएंसी माइनस एक है। एक बार के लिए हमने ऐसा माना कि सारे के सारे जो आठ नल है वो खाली करने वाले ही हैं, तो निकासी नलों का टोटल हो गया कितना, माइनस का एट एफिशिएंसी के तौर पर। अब क्वेश्चन को आगे पढ़ें तो आगे हम पढ़ें तो आपको कह रहा है कि अगर सभी नलों को एक साथ खोल दिया गया तो 36 घंटे में खाली कर सकता है। सॉरी, सभी नलों को एक साथ खोल दिया गया तो टंकी को भरने में, पूरी टंकी को भरने में कितना समय लगेगा, तीन घंटे का समय लगेगा। इसका मतलब भरने वाले और खाली करने वाले सभी के सभी नल खोल दिए गए तो कितना समय लगता है, तीन घंटे का। तो तीन घंटे का समय लगता है। तो इसके लिए भी हम कार्य क्षमता देख सकते हैं, एफिशिएंसी देख सकते हैं, जो कि कितनी आ रही है, बारह। तो ये बारह आई है, तो अब क्या इस बारह का भी आठ से मतलब नलों की संख्या से गुणा करेंगे क्या? नहीं, क्योंकि ये जो बारह आई है हर एक की नहीं आई है, सभी की मिलाकर बताई गई है। तो ये ऑलरेडी कितने की है, जो सारे के सारे नल हैं उन्हीं की है। तो सीधा हम लिख देंगे बीच में बारह। बीच में बारह क्यों लिखा? क्योंकि ये बारह जो एफिशिएंसी है भरने और खाली करने सबकी मिलाकर बताई गई है, तो ये केवल भरने वालों के लिए, ये केवल निकासी मतलब खाली करने वालों के लिए, और बीच में लिख दिया हमने भरने और खाली करने वाले सभी ऑन है, उस समय की एफिशिएंसी टोटल कितनी है, ट्वेल्व। प्लस में है क्योंकि ये फाइनली क्या होगा कि वो टैंक भरा जाएगा। यही अगर फाइनली टैंक खाली होता तो ये एफिशिएंसी भी हम माइनस में लेते। चलिए अब ये जो डायग्राम बनता है इस तरह से आपको पता है ये डायग्राम बनता है किसका, एलिगेशन मेथड का, मिश्रण विधि का, जो कि हमने प्रॉफिट एंड लॉस में भी देखा था, परसेंटेज में भी देखा था। तो यहां पर हम डिफरेंस लिखेंगे, अंतर लिखेंगे। तो यहां तो आएगा इन दोनों का अंतर, तो चौबीस और बारह का अगर डिफरेंस देखूं तो कितना हुआ, बारह। यहां आएगा इन दोनों का अंतर, तो अंतर का मतलब डिफरेंस का मतलब आपको पता है बड़े नंबर में से छोटा नंबर माइनस करना होता है। तो बड़ा नंबर है बारह, छोटा नंबर है माइनस आठ, तो बारह में से माइनस आठ को माइनस करेंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो बारह में से माइनस आठ को माइनस करना है तो माइनस माइनस प्लस, तो बारह और आठ कितना हो गया ये टू जीरो ट्वेंटी। अब ये जो अनुपात आया हमारे पास, ये अनुपात किसका है, ये अनुपात होगा आपका किसका, भरने वाले और निकासी नलों की संख्या का अनुपात, जो कि चार से कटने के बाद में रेशियो जो बन रहा है वो बन रहा है रेशियो क्या, फाइव रेशियो फोर। फाइव है किसका, भरने वालों का, और फोर है अनुपात रेशियो किसका, निकासी नल मतलब टंकी को खाली करने वाले नलों का। तो हम देख सकते हैं कि जो टोटल नल है, जो टोटल pipe है क्वेश्चन में वो कितने हैं, आठ। तो ऊपर लिखा टोटल, तो नीचे लिखेंगे अनुपातों का टोटल। तो अनुपातों का टोटल अगर हम देखें, सॉरी ये फोर की जगह थ्री होगा यहाँ पर, तो अनुपातों का टोटल आ गया हमारे पास कितना, फाइव रेशियो थ्री। ठीक है, तो अनुपातों का टोटल पांच और तीन का टोटल कितना हो गया, आठ। और मल्टीप्लीकेशन में क्या लगाएंगे, जिसके बारे में पूछ रहा है, किसके बारे में पूछ रहा है, भरने वाले नलों की संख्या पूछ रहा है। तो भरने वाले नलों के लिए रेशियो अगर मैं देखूं तो कितना है, फाइव है, तो मल्टीप्लीकेशन में कितना आ गया, फाइव। तो फाइनली आंसर आ गया आठ नल में से पांच नल तो भरने वाले हैं और बचे हुए जो तीन नल है वो कौन है, टंकी को खाली करने वाले। खाली करने वालों के लिए पूछता तो निकासी नल जो है खाली करने वाले, उनका अनुपात लेते तो उनका अनुपात कितना है, तीन, तो मल्टीप्लीकेशन में थ्री लिखते तो आंसर आ जाता थ्री। तो ये था हमारा इस तरह का पहला क्वेश्चन। अगले दो क्वेश्चंस जो हैं वो इसी तरह के हैं, तो उनको भी हम देख लेते हैं। आसान था, ऐसा कुछ नहीं है, बस कंफ्यूजन थोड़ा सा यहाँ पर होता है कि यहाँ पर तो एक की एफिशिएंसी थ्री थी तो आठ की करने के लिए आठ और तीन का गुणा किया, यहाँ पर भी एट से मल्टीप्लाई किया, लेकिन यहाँ पर जो ट्वेल्व आई उसी को ले लिया, तो वो सभी नलों की मिलाकर एफिशिएंसी आ रखी है, जबकि ये जो थ्री और माइनस वन आई है हर एक नल की आई है, इसीलिए एट से मल्टीप्लाई किया गया है। ये था हमारा क्वेश्चन नंबर एटीन। बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नाइनटीन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, उन्नीस नंबर देखिएगा। क्वेश्चन कह रहा है आपको किसी टैंक में बारह नल लगे हुए हैं, ठीक है, कुछ भरने वाले हैं और कुछ उसमें से निकासी नल है, मतलब खाली करने वाले। प्रत्येक भरने वाला नल टैंक को छह घंटे में भर सकता है और प्रत्येक खाली करने वाला नल टैंक को बारह घंटे में खाली कर सकता है। ठीक है, अगर सबको एक साथ खोल दिया गया, अब देखिए सबको मतलब बारह के बारह नलों को एक साथ खोल दिया गया तो टैंक चार घंटे में फुल हो जाता है, मतलब भर जाता है। तो आपको यह बताना है कि पानी भरने वाले नलों की संख्या क्या होगी, मतलब कितनी होगी। तो वही हमारा तरीका कि भरने वाले जो नल है उनको मान लिया हमने ए, और जो निकासी वाले मतलब खाली करने वाले नल है उसे हमने मान लिया बी। तो ये ए और ये बी, तो हर एक जो भरने वाला नल है कितना समय लेता है, छह घंटे का, तो ये छह, और हर एक जो निकासी नल है खाली करने वाला नल है वो कितना समय लेता है, बारह घंटे का, तो ये बारह। एलसीएम लेते हैं छह और बारह का। अब आगे जाकर हम देखें तो चार घंटे दे रखा है, ठीक है, तो छह और बारह का एलसीएम कितना आया, बारह। यहां से इनकी एफिशिएंसी क्षमता ले सकते हैं, तो बारह बटा छह दो और बारह बटा बारह एक, वो भी किसका होगा, माइनस का, क्योंकि बी कौन सा नल है, निकासी नल है, पानी निकालने वाला pipe है। तो अब ये जो एफिशिएंसी आई है दो और माइनस एक, ये हर एक नल की आई है, हर एक भरने वाले नल की और हर एक खाली करने वाले नल की। अब आगे बढ़ते हैं, आपको कह रहा है सभी को एक साथ खोल दिया गया तो चार घंटे में टैंक फुल हो जाता है, तो इसका मतलब चार घंटे का समय लगता है।
कब? जब सबको एक साथ खोला जाता है। तो इस समय अगर मैं कार्य क्षमता देखूं तो कितनी आ रही है, तीन आ रही है, ठीक है। जब बारह के बारह नल खोले गए हैं तब चार घंटे का समय लग रहा है। अब देखिएगा एलिगेशन मेथड यहां लगा लेते हैं फिर से उसी तरीके से। तो एक बार के लिए मान लिया कि सभी के सभी नल भरने वाले हैं और एक बार मान लेंगे सभी के सभी नल निकासी नल हैं, मतलब टंकी को खाली करने वाले नल हैं। तो भरने वाले एक नल की एफिशिएंसी कितनी है, दो। टोटल नल है कितने, बारह, तो एक नल की दो है तो बारह नल की कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी फोर। वैसे ही एक निकासी नल की एफिशिएंसी कितनी है, माइनस की एक, और मान लिए सभी के सभी नल जो है निकासी नल है तो बारह नलों की एफिशिएंसी क्या हो जाएगी, माइनस की बारह। बीच में लिख लेते हैं सभी नलों की मिलाकर जो एफिशिएंसी है, जो कि मैं देख सकता हूं सभी नल एक साथ खोल दिए जाएं बारह के बारह नल, तो चार घंटे में टैंक फुल हो जाता है, मतलब भर जाता है, मतलब जो एफिशिएंसी आएगी वो प्लस में आएगी। यही अगर टैंक खाली हो रहा होता तो यहां वाली एफिशिएंसी भी माइनस में आ जाती। तो एफिशिएंसी कितनी आई है, तीन आई है जब सभी खोले गए। तो क्या तीन का भी हम बारह से गुणा करेंगे? नहीं, क्योंकि ये जो तीन एफिशिएंसी आई है ये सभी बारह नलों की मिलाकर एफिशिएंसी है। यहां पर जो ये दो और माइनस एक थी ये हर एक नल थी, इसलिए बारह से मल्टीप्लाई किया था। तो ये आ गया कितना, थ्री, वो भी किस में लेंगे, प्लस में, क्योंकि टैंक क्या हो जाता है, टैंक आपका भर जाता है अगर चार घंटे सभी नलों को खोला जाता है तो, इसलिए प्लस में लिया। इन दोनों का डिफरेंस यहां लिखेंगे तो कितना हो गया, ट्वेंटी वन। इन दोनों का डिफरेंस यहां लिखेंगे तो डिफरेंस मतलब अंतर, बड़े में से छोटा माइनस करना है, तो तीन में से माइनस बारह को माइनस करेंगे तो तीन में से माइनस बारह को माइनस करना है तो ये प्लस हो गया, तो कितना हो गया, पंद्रह, तो ये आ गया यहां पर फिफ्टीन। चलिए अब ये जो अनुपात आया है, अनुपात कितना है उसको देख लेते हैं। तीन से कैंसिल हो रहा है, ये गया कितनी बार, पांच बार, और तीन से ये गया कितनी बार, सात बार, तो पांच अनुपात सात निकल कर आया हमारे पास भरने वाले नलों की संख्या और निकासी नल मतलब खाली करने वाले नलों की संख्या का अनुपात। अब जैसा कि हम रेशियो एंड प्रोपोर्शनल अनुपात और समान अनुपात का नियम लगा लेंगे, टोटल नल दे रखे हैं प्रश्न में कितने, बारह, तो नीचे लिख लेंगे इनके अनुपातों का टोटल पांच और सात का टोटल कितना, बारह। मल्टीप्लीकेशन में जो आपको पूछा है, कौन सा पूछा है, पानी भरने वाले नलों की संख्या पूछी है, तो पानी भरने वाले नलों के लिए अनुपात कितना है, पांच है, तो मल्टीप्लीकेशन में पांच, तो आंसर आ गया कितना, पांच। तो इसका मतलब टोटल जो भरने वाले नल हैं वो कितने हैं, पांच, और अगर यही खाली करने वाले निकासी नलों के बारे में पूछता तो उसका अनुपात सात था, तो गुणा में सात लिख लेते तो वो आ जाते कितने, सेवन।
तो फाइव और सेवन टोटल हो गए ट्वेल्व। तो कुल मिलाकर इस क्वेश्चन का आंसर आया कितना, पांच है भरने वाले नल और खाली करने वाले नल कितने हैं, बचे हुए हैं बारह में से पांच बच, बारह में से पांच भरने वाले हैं तो बचे कितने, सात। तो आंसर आ गया भरने वाले तो पांच और निकासी नल कितने, सात। चलिए बात करते हैं इस तरह के लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी के बारे में, जो कि इस पार्ट का हमारा लास्ट क्वेश्चन है। तो देखते हैं किस तरीके से होगा। सेम वही क्वेश्चन है लेकिन कुछ नया भी इसमें सीखने को मिलेगा। क्या कह रहा है देखते हैं। किसी टैंक में कितने नल हैं, आठ नल हैं, ठीक है, कुछ तो है भरने वाले और कुछ है निकासी नल। प्रत्येक भरने वाला नल टैंक को आठ घंटे में भर सकता है। ध्यान दीजिएगा इस शब्द पर, प्रत्येक भरने वाला, अभी तक यही शब्द काम में आ रहा था, इसीलिए हम इनकी एफिशिएंसी को आठ से गुणा करते थे। आठ मतलब जितने नल होते थे, पिछली बार बारह नल थे तो बारह से गुणा किया, पंद्रह नल होंगे तो पंद्रह से गुणा करेंगे, क्योंकि ये प्रत्येक के बारे में बात कर रहा है। और प्रत्येक निकासी नल उस टैंक को छह घंटे में खाली कर सकता है। तो जैसा कि हमेशा मान रहे हैं हम, भरने वाले को मान लिया ए और जो निकासी नल है उसे मान लिया हमने बी। तो प्रत्येक भरने वाला कितना समय ले रहा है, आठ घंटे का, और प्रत्येक निकासी नल कितना समय ले रहा है, वो ले रहा है कितना, छह घंटे का। ठीक है, अब आपको क्या कह रहा है, अगर टैंक भरा होने के बाद सारे नलों को खोल देते हैं तो टंकी छह घंटे में खाली हो जाती है। ध्यान दीजिएगा, इस बार क्या बोल रहा है, खाली हो जाती है जब सभी नल एक साथ खोल दिए जाते हैं तो। तो बताइए भरने वाले नलों की संख्या क्या होगी। तो वही हमारा तरीका, आठ और छह, पहले तो इसका एलसीएम ले लें तो कितना हो गया ये ट्वेंटी फोर। ठीक है, एफिशिएंसी देख लेते हैं कितनी होगी, ट्वेंटी फोर अपॉन एट कितना थ्री, ट्वेंटी फोर अपॉन सिक्स कितना फोर, जो कि किस में होगा, माइनस में। क्यों होगा, क्योंकि ये निकासी नल है। अब ये कह रहा है सबको एक साथ खोला गया तो कितना समय लगा, छह घंटे का। तो इसका मतलब ये छह जब सबको एक साथ खोला गया तो इनकी एफिशिएंसी भी हम ले सकते हैं, जो कि कितनी आ गई फोर। अब ये फोर भी किसका आएगा, माइनस, तो ये माइनस का फोर। ऐसा क्यों है कि ये माइनस का आया है, क्योंकि जब सबको एक साथ खोला गया है तो टंकी छह घंटे में क्या हुई है, खाली हुई है, भरी नहीं। अगर भरती तो ये किस में आ जाता, प्लस में आ जाता। और ये माइनस फोर जो है किसी एक नल के लिए नहीं है, सभी नलों की एफिशिएंसी है। तो इस माइनस फोर का लास्ट में जब हम एलिगेशन मेथड लगाएंगे तो जो टोटल नंबर ऑफ pipe है, मतलब नलों की संख्या, उससे मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। चलिए अब देखते हैं इसको।
तो वही लगा लेते हैं हम एलिगेशन मेथड फिर से, भरने वाले नल और निकासी नल। एक बार के लिए मान लिया जितने भी नल हैं सबके सब भरने वाले हैं, तो टोटल नल कितने हैं 8, और भरने वाले एक नल की एफिशिएंसी कितनी है 3 है, तो 8 नलों की कितनी होगी 24। फिर सेकंड टाइम में ये मान लिया कि सारे के सारे जो नल हैं वो निकासी नल है, तो एक निकासी नल के लिए एफिशिएंसी कितनी है माइनस फोर, तो 8 निकासी नल है तो इनकी एफिशिएंसी कितनी हो जाएगी 8 और 4 का, 8 और 4 का मल्टीप्लीकेशन कर लेते हैं कितना 32। चलिए फिर बात करते हैं सभी नलों के बारे में। तो सभी नलों की एफिशिएंसी है कितनी 4, और वो 4 किसका होगा माइनस का। माइनस का क्यों होगा, क्योंकि नल क्या टैंक क्या हो रहा है, जब सबके सब खोले जाते हैं नल खाली हो रहा है, तो ये माइनस का 4 होगा एफिशिएंसी, तो ये बीच में लिख लिया माइनस का 4। अब अब कुछ नहीं, इनका डिफरेंस लेना है तो लेते हैं इनका डिफरेंस। 24 माइनस माइनस फोर करेंगे तो ये कितना होगा 28, तो ये हो गया आपका कितना 28। फिर बड़े नंबर में से छोटे नंबर को माइनस करेंगे तभी डिफरेंस निकलेगा, तो माइनस में जो नंबर छोटा होता है वही बड़ा होता है, इसका मतलब माइनस फोर माइनस क्या करना है 32, तो माइनस फोर प्लस थर्टी टू, तो थर्टी टू में से माइनस फोर हो गया तो कितना आया है ये 28, 28। इनका आपको लेना है रेशियो, तो 28 28 का रेशियो आप लेंगे तो वो रेशियो क्या निकलेगा वन रेशियो वन निकलेगा। तो फाइनली हम कह सकते हैं एक अनुपात एक, इसका मतलब भरने वाले और निकासी नल जो है उनका अनुपात आया संख्या का एक अनुपात एक। इसका मतलब टोटल अगर 8 नल हैं तो 4 तो हैं भरने वाले और 4 हैं कौन से निकासी नल। पूछा कौन सा आपको, आपको पूछा गया है भरने वाले नलों की संख्या, तो निकाल लेते हैं। वैसे तो निकल चुका है, वन रेशियो वन आया है, इसका मतलब दोनों ही नलों की संख्या बराबर है, तो टोटल है 8, उसमें से 4 हो गए भरने वाले और 4 हो गए निकासी नल। तो हम देख सकते हैं कि टोटल है हमारे पास कितना 8 नल, नीचे अनुपातों का टोटल 1 और 1 का टोटल 2। पूछा किसके बारे में, भरने वालों के बारे में, तो उसका अनुपात कितना है 1, तो आ गया कितना 4, जो कि वर्बली भी हम बता सकते थे। तो फाइनली इस क्वेश्चन का आंसर आ गया आपके पास कितना 4। तो 4 है भरने वाले और 4 है इसमें निकासी नल। आसान क्वेश्चन है, अच्छे क्वेश्चन है, पूछे गए हैं। तो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर 2020, जो कि इस पार्ट का लास्ट क्वेश्चन था। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 21 से हमारे नेक्स्ट पार्ट में। तब तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर जरूर कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.